जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आप ही के भारी डिमांड पर करंट अफेयर्स का सेशंस लेकर उपस्थित हूँ। ये करंट अफेयर्स का जो है सेशन मैं यहाँ पे लाया हूँ। आपके लास्ट सिक्स मंथ का जो है करंट को डिस्कस करेंगे और ये जितने भी क्वेश्चंस रहने वाले हैं दोस्तों, ये सारे सेलेक्टिव हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर आप अगर झारखंड सहायक आचार्य का प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर सचिवालय एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इक्वली हर तरह के कैंडिडेट के लिए वीडियो हेल्प करेगी। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। और चैनल पे दोस्तों अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस करके रखिएगा ताकि इसी तरह के वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। देखिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का खिताब किस देश ने जीता? तो भारत ने जीता है, अभी रिसेंट जो हुआ है जिसमें भारत विजेता रहा है। और उपविजेता कौन रहा है बताइए? तो इसका उपविजेता टीम जो है आपका दक्षिण अफ्रीका रही है, तो ध्यान रखिएगा। Next question, ICC T twenty world cup 2024 का फाइनल मैच किस स्टेडियम में खेला गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। तो उस स्टेडियम का नाम था केंसिंग्टन ओवल, जिसको बार बार्डोस भी कहा गया है, तो ध्यान रखिएगा। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द सीरीज़ का खिताब मिला? तो जसप्रीत बुमराह को जो है प्लेयर ऑफ द सीरीज़ का खिताब मिला है और इन्होंने जो है 15 विकेट्स लिए थे। भारत के नए विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विक्रम जो है मिस्त्री को जो है यहाँ पे न्यू विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और भारत के पहले विदेश सचिव की अगर बात करें तो वो थे के पी एस मेनन, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, भारतीय थल सेना का नया उप प्रमुख नियुक्त किया गया है, किन्हें किया गया है? एन एस राजा सुब्रमणि को जो है किया गया है। और बात करें अगर यहाँ पे भारतीय थल सेना की, तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1895 में हुई थी और सेना दिवस जो है 15 जनवरी को मनाया जाता है। नाटो के नए महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? स्टार मार्क लगा लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो है मार्क रूट को जो है नाटो का नए महासचिव नियुक्त हुए हैं। नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है? North Atlantic Treaty Organisation. NATO का जो है स्थापना हुआ था 4 अप्रैल 1949 को और नाटो का मुख्यालय है ब्रसेल्स, बेल्जियम।
आठवीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया है, किसे किया गया है? तो भर्तहरि महताब को जो है किया गया है। केरल राज्य का नया नाम क्या होगा? देखिए केरल को जो, केरल जो अब राज्य है इसका नाम बदलने का प्रस्ताव जो है यहाँ पे रखा गया है। जो नया नाम जो केरल का अब रखा जाएगा स्टेट का, वो केरलम रखा जाएगा। और केरल के अभी वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। भारत के नए लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर कौन बने हैं? तो वो बने हैं आपका ओम बिरला। ओम बिरला जो है दूसरी बार लोकसभा के स्पीकर चुने गए हैं और वह दूसरी बार अध्यक्ष चुने जाने वाले छठे स्पीकर भी हैं। 2014 के बाद पहली बार लोकसभा में विपक्ष के नेता कौन बने हैं? तो विपक्ष के नेता जो बने हैं वो आपके राहुल गांधी बने हैं, फर्स्ट टाइम बने हैं विपक्ष के नेता। राज्यसभा में सदन का नेता किसे नियुक्त किया गया है? तो जगत प्रकाश नड्डा को जो है नियुक्त किया गया है। हाल ही में किसे ट्राई का नया सचिव नियुक्त किया गया? ट्राई यानी टेलीकॉम जो है रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है उसके नया सचिव नियुक्त हुए हैं अतुल कुमार चौधरी। टी ट्वेंटी विश्व कप में एक मैच में चार, चारों ओवर मेडन फेंकने वाले पहले गेंदबाज कौन है? तो लोकी फर्ग्यूसन है, जिन्होंने जो है चारों ओवर जो है मेडन फेंके थे। वर्ल्ड क्राफ्ट्स काउंसिलिंग के ने किस शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का टैग प्रदान किया है? तो श्रीनगर सिटी को किया है। यूनेस्को ने भारत के किस शहर को पहला साहित्यिक शहर घोषित किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो साहित्यिक शहर जो है यूनेस्को ने घोषित किया है वो है कोझिकोड को, कोझिकोड को किया है। और यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? पेरिस, फ्रांस में है। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ महानिदेशक कौन है यूनेस्को का? तो आर्डे एजोलो है। यूनेस्को की स्थापना कब की गई थी? तो 16 नवंबर 1945 में की गई थी। संयुक्त राष्ट्र में हिंदी को बढ़ावा देने के लिए भारत ने कितने मिलियन अमेरिकन डॉलर की सहायता दी है? तो ये आपका 1.169 मिलियन जो है सहायता दी है। दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? तो ये आपकी बन गई है नेविडिया, ये अमेरिकन कंपनी है। कौन कंपनी रग्बी टीम के कोच बने हैं? तो कौन इंडियन रग्बी टीम के कोच बने हैं? वो हैं आपके वैशाले सेरवी। किसे U N H C R का वैश्विक जो है सद्भावना यानी संतावना राजदूत नियुक्त किया गया है? तो ये है आपके थियो जेम्स।
भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी ब्रांड कौन बने हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिए, ये विराट कोहली हैं। सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी ब्रांड बने हैं विराट कोहली। प्रधानमंत्री ने बिहार में कहा नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया? राजगीर में। कब किया? 19 जून को किया। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में पहली रैंक किस महिला ने हासिल की है? तो ये की है आपका आइसलैंड। आइसलैंड ने जो है हासिल की है और भारत जो है इसमें 129 नंबर में था। हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक है 176। और टॉप थ्री अगर कंट्रीज़ की बात करें तो ये है इस्टोनिया, लक्ज़मबर्ग और जर्मनी। पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो वो करने वाला है भारत। तरंग शक्ति याद रखिएगा, तरंग शक्ति की मेजबानी करने वाला पहला देश जो बनने वाला है वो भारत बनने वाला है। कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2024 में विशाखापत्तनम पोर्ट अथॉरिटी ने कौन सी रैंक हासिल की है? तो आठवीं रैंक जो है हासिल की है। Next very very important question देख सकते हैं, किसे हाल ही में एक बार फिर से देश का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया? तो अजीत डोभाल जी को जो है द्वारा राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। भारत ने आपदा प्रभावित पापुआ न्यू गिनी को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की मानवीय सहायता भेजी है? तो वन मिलियन। टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले दूसरे खिलाड़ी हैं, वो कौन है? आर अश्विन। सबसे पहले कौन थे? जो है पहले नंबर पर है अनिल कुंबले, जिन्होंने 619 विकेट्स लिए हुए हैं। दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति अगर करंट का पूछा जाएगा तो वो बने हैं आपके बर्नार्ड बर्नार्ड एना अनाल्ट। जो और बात करें मुकेश अंबानी, तो मुकेश अंबानी का जो है रैंक है ग्यारहवें। नीतीश कुमार ने कौन सी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो नीतीश कुमार ने नौवीं बार जो है बिहार के मुख्यमंत्री के पद पर शपथ ली है। सिक्सटी नाइन में फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बनेगा। तो देखिए सिक्सटी नाइन में फिल्म फेयर में जो है बेस्ट एक्टर की बात करें तो रणबीर कपूर को मिला है बेस्ट एक्टर का अवार्ड मूवी एनिमल के लिए। वहीं आलिया भट्ट को जो है बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है रानी और रा, रॉकी और रानी की प्रेम कहानी मूवी के लिए। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है, कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, किन्हें किया गया है? तो राकेश रंजन को जो है एसएससी का नया अध्यक्ष चुना गया है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि जेएसएससी का जो है नया अध्यक्ष कौन है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। किस राज्य ने उच्च न्यायालय ने अपनी महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म अवकाश नीति शुरू की? तो ये सिक्किम स्टेट ने की। किस देश के वैज्ञानिक ने दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह तैयार किया? तो वो देश है जापान। हर्ष कुमार जैन किस देश में भारत के नए राजदूत नियुक्त किए हैं, किए हुए हैं? तो ये फिलीपींस देश में हुए हैं। यूरोपीय परिषद के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो एंटोनियो कोस्टा को जो है चुना गया है। किसे हाल ही में professional golf tour of India का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो कपिल देव को चुना गया है। सभी फॉर्मेट में आईसीसी टूर्नामेंट्स के फाइनल में कप्तानी करने वाले दूसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? तो रोहित शर्मा बने हैं। हाल ही में चैडविक हाउस में ऐतिहासिक संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू ने किया है। हॉकी इंडिया ने ओलंपिक के लिए टीम की घोषणा कर दी गई है, तो टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? तो हरन, हरमनप्रीत कौर को जो है यहाँ पे कप्तान बनाया गया है। हाल ही में मिनी रत्न का दर्जा किस कंपनी को दिया गया? तो सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को दिया गया। कौन दुनिया में नाइट्रस ऑक्साइड का दूसरा सबसे बड़ा उत्सर्जक बना है? तो वो बना है भारत, और जो है दूसरा बना है भारत, पहला है आपका चीन। हाल ही में किसे मई माह का ICC player of the month घोषित किया गया? तो वेस्टइंडीज़ के गुडाकेश मोटी और श्रीलंका के चमारू अथापथु को जो है यहाँ पे चुना गया है। हाल ही में जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पर रहा? तो शीर्ष पर रहा आइसलैंड और भारत का रैंक रहा 116। जोशीमठ का नाम बदलकर क्या रखा गया है? जोशीमठ का नाम बदल बदलकर जो है ज्योतिर्मठ रखा गया है। गणतंत्र दिवस 2024 परेड का नेतृत्व किसने किया? तो भाव भावनीश कुमार ने किया। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 पर किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि थे? तो फ्रांस के राष्ट्रपति, जिनका नाम था एमुअल मैक्रों। घुड़सवारी के लिए अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो दिव्यकृति सिंह बनी।
हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत के कौन से स्थान पर रहा भारत? तो पचास जो है एट्टी फाइव वे यानी पचासीवें जो है जो है स्थान पर रहा भारत और टॉप पर रहा फ्रांस, जर्मनी और इटली। किसने सबसे कम उम्र में माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप तक पहुँचने का रिकॉर्ड बनाया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो कार्टल डलास ने बनाया है और इनका उम्र महज जो है दो साल के हैं और ये स्कॉटलैंड स्कॉटलैंड से बिलोंग करते हैं। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो डेनमार्क शीर्ष पर रहा और भारत 93 पोजीशन पे रहा। उत्कृष्ट मानवीय प्रयासों के लिए चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से किससे सम्मानित किया गया है? तो सोनू सूद जी को सम्मानित किया गया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल 2024 में कार्मिक जन शिकायत और पेंशन मंत्रालय किसके पास है? तो ये आपका पीएम नरेंद्र मोदी के पास है। भारतीय सेना के अगले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र त्रिवेदी को जो है नियुक्त किया गया है। उड़ीसा के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये मोहन चरण मांझी जो है उड़ीसा के नए जो है आपका सीएम बने हैं। आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो चंद्रबाबू नायडू ने ली है। अयोध्या के राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हुई है, इस मंदिर का डिज़ाइन किसने बनाया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिए। तो ये डिज़ाइन बनाया था चंद्रकांत सोमपुरा ने। किसने दिल्ली में गांव चलो अभियान की शुरुआत की है? तो जेपी नड्डा ने जो है शुरुआत की है। पेडियाला लक्ष्मी प्रिया को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ये किस नृत्य से संबंधित है? तो ये कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है, जो कि आंध्र प्रदेश का जो है ये नृत्य है। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का उद्घाटन किसने किया? तो जगदीप धनखड़ ने किया। जगदीप धनखड़, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी स्टार लगा लीजिए। पुल जो है पुलित्जर पुरस्कार 2024 किसने जीता? तो ये जीता रिकेन यमामोटो ने, यमामोटो ने। बालकृष्ण दोषी और जो है पुलित्जर पुरस्कार 2018 जीतने वाला पहले भारतीय वास्तुकार हैं ये। पूर्वोत्तर भारत फिल्म महोत्सव 2024 कहाँ आयोजित किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये इम्फाल में किया गया था। मोदी जी कहाँ महतारी वंदन योजना का शुभारंभ किया? तो मोदी जी ने कहाँ किया? तो ये छत्तीसगढ़ में किया महतारी वंदन योजना का शुभारंभ। किस राज्य के मार्जुली मुकोटे और पांडुलिपि पेंटिंग को जीआई टैग मिला? तो ये असम, असम को मिला। किस राज्य सरकार ने परिवारों के उत्थान के लिए नांगल नलामा योजना शुरू की है? तो ये तमिलनाडु स्टेट ने की है।
उड़ीसा के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो कनक वर्धन सिंह देव और पार्वती परिंदा ने ली है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में भारत का रैंक क्या है? तो एक सौ उनतीस है। और जो है यहाँ पे टॉप थ्री में आइसलैंड, फिनलैंड और नॉर्वे नॉर्वे आते हैं। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये इटली में किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हाल ही में किसके द्वारा कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2024 जारी किया गया? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम के द्वारा जारी किया गया। लोकसभा चुनाव 2024 में कितने करोड़ भारतीयों ने वोट देकर विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो 64.2 करोड़ लोगों ने वोट दिया था इस बार और ये एक रिकॉर्ड कायम किया है। लोकसभा चुनाव 2024 में कुल कितनी सीटों की मतगणना की गई? तो पाँच सीटों की जो है मतगणना की गई। संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि कौन थी जो रिटायर हो गई है? उनका नाम है रुचिरा जो है कंबोज, ध्यान रखिएगा। चांग चांग ई सिक्स यान हाल ही में चंद्रमा पर किस देश द्वारा भेजा गया? तो ये चीन के द्वारा भेजा गया है। हाल ही में किस देश ने आधिकारिक तौर पर अपनी अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च की? तो ये जो है दक्षिण कोरिया ने की। क्लाउडिया सिनबाम किस देश की पहली महिला निर्वाचित राष्ट्रपति बनी है? तो ये मैक्सिको की बनी है। हाल ही में नीले रंग की चिट्टी की नई प्रजाति की खोज किस राज्य में की गई है? तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश में की गई है। मोबाइल ऐप सारथी 2.0 हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये सेबी के द्वारा लॉन्च किया गया। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये रोहित शर्मा ने ये कीर्तिमान हासिल किया है, तो देख सकते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में किस सीट पर नोटा पर दो लाख से अधिक वोट पड़े? तो नोटा पर जो है दो लाख से अधिक वोट पड़े इंदौर, मध्य प्रदेश में। कुवैत के अमीर ने किसे नया क्राउन प्रिंस नियुक्त किया? तो शेख सबा को। हाल ही में किस देश ने फिलिस्तान फिलिस्तीन को आधिकारिक तौर पर मान्यता दे दी है? तो स्लोवेनिया को। हाल ही में किसे विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है एम्यूएल सेवेरन को। कौन मेथुड पप्पाचन ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? शाहरुख खान बने हैं। हाल ही में कौन सबसे तेज हंड्रेड विकेट वनडे विकेट पूरा करने वाले पहले महिला क्रिकेटर बनी है? तो वो बनी है सोफी एल्क्लेस्टोन।
हाल ही में सुरमा पीढ़ी पाढ़ी सॉरी पाठी किस राज्य की विधानसभा की दूसरी महिला अध्यक्ष बनी है? तो उड़ीसा स्टेट की बनी है। हाल ही में किस राज्य ने वायु प्रदूषण से निपटने के लिए विश्व बैंक से समझौता किया? तो यह आपका हरियाणा स्टेट ने किया। हाल ही में किस राज्य के दो वेटलैंड को रामसर साइट के लिस्ट में शामिल किया गया? तो बिहार के दो वेटलैंड को शामिल किया गया। कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो कमल किशोर सोन को दिया गया है। भारत की पहली महिला रोबोट जो अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी वो है आपके व्योम मित्र। किसने स्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड बनाया? तो वो बनाया ओलेग कोनोको कोनोको जो कि रूस से बिलोंग करती है। भारत रंग महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आपका गुजरात स्टेट में आयोजित किया गया। ग्रैमी अवार्ड 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का रिकॉर्ड किसने जीता है? तो this moment ने जीत जो है जीता है। 2023 में दुनिया का सबसे भीड़भाड़ वाला शहर कौन बना है? तो लंदन बना है। मौद्रिक नीति समिति ने किस दर पर रेपो रेट को लगातार आठवीं बार अपरिवर्तित रखा? तो इसकी परसेंटेज था सिक्स पॉइंट फिफ्टी परसेंट अपरिवर्तित रखा। प्रेम सिंह तमांग ने हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली? तो ये सिक्किम के जो है मुख्यमंत्री बने हैं प्रेम सिंह तमांग। नरेंद्र मोदी ने लगातार तीसरी बार भारत के पीएम पद की शपथ ली, वह किस लोकसभा क्षेत्र से जीते? तो वो बनारसी से जीते। मोदी जो है मंत्रिमंडल ने इस बार कुल कितने पूर्व मुख्यमंत्री शामिल हैं? तो छः। French Open very very important, French Open 2024 का महिला खिताब जीतने वाली ईगा स्विटेक किस देश की खिलाड़ी है? तो ये पोलैंड के खिलाड़ी है। नेक्स्ट है आपका मोदी मंत्रिमंडल 2024 में सड़क परिवहन मंत्रालय किसने दिया गया, किसे दिया गया? तो ये आपके जो है नीतीश गडकरी को दिया गया है। मोदी मंत्रिमंडल में 2024 में हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को कौन सा मंत्रालय दिया गया? तो इन्हें जो है मनोहर लाल खट्टर जी को ऊर्जा मंत्रालय और आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय सौंपा गया है। यहाँ पे देख सकते हैं किसने पंद्रहवीं बार U E F A champion league का खिताब जीता है? तो रियल मैड्रिड ने जीता है। रॉयल रिलायंस इंडस्ट्रीज किस शहर के पास भारत के पहले मल्टी मॉडल जो है लॉजिस्टिक पार्क का निर्माण करेगी? तो चेन्नई में करेगी। नेक्स्ट देख सकते हैं आपका आरबीआई द्वारा किसे देश में 100 टन से अधिक सोना वापस लिया गया? तो ये ब्रिटेन से लिया गया।
तो ये था दोस्तों टॉप जो है यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चंस हम लोगों ने देखा। आई होप कि सेशन अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।